Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम converse of bpt पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में हम bpt को पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले मैं सजेस्ट करूंगी आप उस वीडियो को देखें, then ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आएगी। तो यहाँ पर THEOREM है हमारी converse of bpt की। If a line divides any two sides of a triangle in the same ratio, तो यहाँ तक की जो लाइन होती है ना, इफ से जो स्टार्ट होती है यहाँ तक लाइन, ये हमारा होता है गिवन पोर्शन। उसके बाद then से जो स्टार्ट होता है वो होता है हमारा प्रूव करने का पोर्शन। तो सबसे पहले हम यहाँ से क्या करेंगे, गिवन लिख लेते हैं सॉल्यूशन में। गिवन क्या दिया है हमें, अगर कोई लाइन जो है ट्रायंगल को दो रेशियो में डिवाइड करती है, दो सेम रेशियो में। जैसे ये मैंने एक ट्रायंगल बना लिया, यहाँ पर ए डी अपॉन में डी बी और ए ई अपॉन में ई सी, इनका जो रेशियो है वो सेम है। तो लिख देते हैं गिवन में क्या आ गया हमारा, ए डी अपॉन में D B equal to A E upon में E C. Then the line is parallel to the third side. अब यहाँ पर बोला है कि हमें क्या प्रूव करना है कि ये जो लाइन है ना डी ई, ये पैरेलल होगी बी सी के। तो हम लिख लेते हैं टू प्रूव क्या है हमारा, टू प्रूव है हमारा D E parallel to B C होगी। तो ये हमें प्रूव करना है। अब हमें करना क्या है, इसमें थोड़ी सी हम कंस्ट्रक्शन करेंगे कि हम यहाँ पर ना कोई अनदर पॉइंट ले लेते हैं, एक, एक दूसरा पॉइंट ले लेते हैं और डी को उसके साथ ज्वाइन कर लेते हैं। Then हम bpt की हेल्प से जो है ये बताएंगे कि वो ना सेम रेशियो में डिवाइड हो रही है। तो आइए थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं पहले। यहाँ पर हमने कोई और पॉइंट ले लिया है, एक पॉइंट ई डैश। अब हमें क्या करना है, हम इसको और इसको ए डी अपॉन में डी बी और ए ई अपॉन में ई सी, इसको दिखाएंगे कि इनका जो रेशियो है ना वो सेम आ रहा है। स्टार्ट कर लेते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन लिख देते हैं। कंस्ट्रक्शन में हम लिखेंगे D E dash parallel to B C. हमने एक लाइन बना दी जो डी ई डैश जो पैरेलल है बी सी के, ये हमने कंस्ट्रक्शन कर दिया। अब हम प्रूव कर लेते हैं। देखो प्रूफ में हम क्या करेंगे, अगर डी ई डैश पैरेलल है बी सी के तो क्या होगा, ए डी अपॉन में बी डी इक्वल टू क्या हो जाएंगे, ए ई डैश अपॉन में ई डैश सी। हमने यहाँ पर बताया कि अगर ये जो है ना पैरेलल है, डी ई डैश ना बी सी के पैरेलल है, तो क्या होगा, ए डी अपॉन में D B A E dash upon में ई डैश सी का रेशियो जो है वो सेम होगा। तो ये हमारी हो जाती है ना फर्स्ट इक्वेशन। कैसे, बाय bpt। bpt theorem हमारी ये कहती है कि अगर कोई दो लाइन पैरेलल है तो उनकी जो रेशियो होंगी, उनकी साइड्स का जो रेशियो होगा वो भी इक्वल आएगा। Then आप गिवन में देखो यहाँ पर हमें क्या दिया है कि ए डी अपॉन में डी बी इक्वल है ए ई अपॉन में ई सी के। तो हम इसको लिख लेते हैं ए डी अपॉन में डी बी इक्वल है ए ई अपॉन में ई सी के। इसको मान लेती हूँ मैं अपने सेकेंड इक्वेशन। नेक्स्ट यहाँ पर देखो हम क्या लिख सकते हैं, इसका रीजन क्या देंगे, ये है गिवन।
अब आप देखो ए डी अपॉन में B D, A D upon B D, ये दोनों साइड जब इक्वल है तो ये दोनों साइड भी इक्वल हो जाएंगी। तो लिखेंगे from first and second A E dash upon में E dash C equal to हो जाएगा ए ई अपॉन में ई सी। बट हमें तो क्या प्रूव करना है, हमें तो ये प्रूव करना है कि डी ई जो है पैरेलल है बी सी के। तो लेकिन यहाँ तक तो हमारा सॉल्यूशन आया नहीं। हमें करना क्या है, हमें तो प्रूव करना है कि डी ई पैरेलल है बी सी के। ये हम कैसे कर सकते हैं, जब हम ये बोल दें कि जो ई डैश पॉइंट है ना वो ई पॉइंट ही है, जब हम कहते हैं कि ई डैश पॉइंट जो है वो ई पॉइंट पर ही है, तभी हम कह सकते हैं कि जो ए डी और डी बी का रेशियो ए ई और ई सी का रेशियो जो है वो इक्वल होगा। और जब वो इक्वल हो जाएंगे तो डी पैरेलल हो जाएगी बी सी के। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, बस इस ये स्टेप जो है याद करने वाला है कि इसमें आपको ना प्लस वन करना है दोनों तरफ। देखो किस तरीके से करना है, हम लिख रहे हैं ए ई डैश अपॉन में E dash C plus one equal to A E upon में ई सी, और यहाँ पर भी कर देंगे हम प्लस वन। रीजन दे सकते हैं हम एडिंग वन बोथ साइड, दोनों तरफ हम क्या कर रहे हैं, वन ऐड कर रहे हैं। अब देखो हमने क्या कर दिया, ए ई डैश प्लस यहाँ पे जब हम एलसीएम लेंगे देखो क्या हो जाएगा, ई डैश सी हो जाएगा इक्वल टू इधर भी क्या होगा, ए ई प्लस क्या हो गया, ई सी हो गया, तो ये आ गया इतना। अब आप देखो अगर मैं ए ई डैश में ई डैश सी प्लस करती हूँ, अगर मैं ए ई डैश में ई डैश सी प्लस करती हूँ तो क्या वो हमारा जो है ए सी नहीं बन जाएगा। यहाँ पर देखो मैं अगर ए ई डैश में ई डैश सी प्लस करती हूँ तो क्या वो लाइन हमारी पूरी ए सी नहीं बन जाएगी। तो इसकी जगह मैं ए सी लिख सकती हूँ, अपॉन में क्या हो जाएगा हमारा E dash C equal to, इधर देखो A E plus E C, A E plus E C, A E और प्लस ई सी क्या बन जाता है, ये भी हमारा ए सी बन जाता है, और नीचे क्या आ जाएगा हमारा ई सी आ जाएगा। यहाँ पर देखो ए सी से ए सी हमारा हो गया कैंसिल, हमारे पास क्या बच गया E dash C equal to E C. यहाँ पर हम बता रहे हैं कि जो ई डैश सी है ना वो ई सी के ही इक्वल है। ये हम कब बता सकते हैं, जब ई डैश और ई जो है वो कोइंसाइड कर रहे हों, तो हम लिख देंगे E dash and E are coincide. Coincide मतलब क्या होता है, वो दोनों एक ही पॉइंट है, ई डैश और ई जो है वो एक ही पॉइंट है, और जब वो एक पॉइंट है तभी वो दोनों क्या है, इक्वल है। तो यहाँ से हमने क्या बता दिया कि जब ये पॉइंट इक्वल है तो क्या ये प्रूव नहीं हो गया कि D E parallel to B C है। अगर ई डैश पॉइंट ही ई है तो क्या हम ये नहीं लिख सकते इसकी जगह D E parallel to B C, तो लिख देंगे therefore D E parallel to B C. ये हो गई हमारी converse of bpt.
मैं आपको एक बार दोबारा से समझाती हूँ पूरी THEOREM क्या है। पूरी THEOREM में क्या है कि हमें गिवन है कि ए डी अपॉन में D B equal to A E upon में ई सी है। प्रूव हमें क्या करना था कि D E parallel to B C है। तो हमने उसके लिए एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन कर दी कि हमने एक कोई और पॉइंट ले लिया ई डैश, और हम यहाँ पर यह बता दिया कि डी ई डैश जो है वो बी सी के पैरेलल है। देन जब ये पैरेलल है तो bpt क्या कहती है, अगर कोई दो लाइन पैरेलल है तो उसकी तीसरी जो साइड होंगी, जो बाकी की बची हुई दो साइड होंगी, उनका रेशियो जो क्या हो जाएगा, इक्वल होगा। तो उसी से हमने लिख दिया ए डी अपॉन में डी बी और ए ई डैश अपॉन में ई डैश सी, ये हमने लिख दिया। ये हमारी बन जाती है फर्स्ट इक्वेशन, ये हो गया बाई bpt. देन हमारा गिवन हमें गिवन था वो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या पता चला कि ए डी अपॉन में बी डी इस तरफ भी है और ए डी अपॉन में बी डी इस तरफ भी है, तो इन दोनों साइड का रेशियो भी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। आफ्टर दैट हमने क्या किया, दोनों तरफ प्लस कर दिया, प्लस वन किया। प्लस वन करने से क्या आया हमारा, A E dash plus E dash C upon में E dash C equal to A E plus E C upon में ई सी। यहाँ पर हमने A E dash plus E dash C किया तो A E dash plus E dash C किया तो वो पूरी लाइन क्या बन जाती है, ए सी बन जाती है। इस तरह हमने ए ई प्लस ई सी किया तो वो भी हमारी ए सी बन जाती है। देन ए सी से ए सी कैंसिल आउट हो गया और हमारे पास क्या बच गया, ई डैश सी और ई सी जो है वो इक्वल है। यहाँ पर हमने ये प्रूव किया। अब हम इक्वल कब कह सकते हैं इनको, तभी कह सकते हैं जब ये दोनों जो है कोइंसाइड कर रहे हो पॉइंट्स, जब ये दोनों एक ही पॉइंट हम माने कि ई डैश एंड ई जो है वो कोइंसाइड है। तो इससे क्या पता चलता है कि अगर वो एक ही पॉइंट है तो प्रूव हो गया कि T parallel to B C है, क्योंकि हमने बताया था कि D E dash parallel to B C है, और जब जब ई डैश ई के इक्वल है तो ये प्रूव हो गया कि D E parallel to B C है। तो ये बहुत छोटी सी THEOREM है और बहुत ईजी THEOREM है। अगर आप अच्छे से bpt को समझ लेते हैं तो CONVERSE of bpt समझना आपके लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.